नमशकार, मैं वैशाली, आज में बना रही हूँ अंगूर का जूस, और अंगूर काफी हल्दी होते हैं और हमें इसे किसी भी रूप में खाना चाहिए, तो मैं आज इसका जूस बना रही हूँ जो गर्मी के लिए बहुत ही बढ़िया रिफ्रेश्टिंग ड्रिंक है, और में काफी मातरा में विटामिन C होता है जो हमारे इम्मुनिटी सिस्टम को एकदम बहतर बना देता है और काफी मातरा में इसमें खनी स्थत्व होते हैं मिनरल्स होते हैं जो हमारी हड्डियों के लिए यह स्केन के लिए काफी फायदेमंद होता है, इसलिए हमें इसका जूस पीना चाहिए, अंगूर ऐसे ही खाना चाहिए, और अंगूर में काफी मातर में फाइवर होता है, जो हमारे पाचन तन्फर को सुधारता है, इसलिए हमें अंगूर खाना ही चाहिए, और यह हमें गर् अगूल भी रहती है जब हम इसे मार्केट से लेकर आते हैं तो और पानी में मैंने इसे डिप करके रख दिया है और मैंने हाफ कप के करी में पे पुदीना लिया है और इसकी डंडी नहीं ही लेना है पतिया लिये मैंने और एक निम्बू लिया हुआ है और एक चोथाई अगर अंगूर ज्यादा खटे हैं तो चीनी की मातरा बढ़ा सकते हो तो यह देखिए अंगूर का जूस बनाने के लिए आपर मिक्सर जाल लेली है मैंने तो अमें इसमें अंगूर डाल दूँगी साथ ही इसमें डाल दूँगी सेंधा नमक काला नमक और पीनी डाल पुदिना से बहुत ही बड़िया डेस्ट आता है बड़िया फ्लेवर आता है और साथ ही अमें इसमें डाल दूँगे निम्बू का रस तो मैंने पास एक छोटा निम्बू है तो मैं एक निम्बू का रस डाल रही हूं अगर आपके पास बड़ा निम्बू है तो आप तो यह देखिए हमारा अंगूर का जूस तयार है और आप कलर देख सकते हो कितना प्यारा आया है और बहुत ही अच्छी इसमें से खुश्बू आरी है मेंट की तो आम इसे चान लेती हूं तो यह देखिए यहां पर एक बाउल ले लिया और यहां पर एक स्ट्रेणर ले लि तो यह देखिए अंगूर के जूस को मैंने चान लिया है थोड़ा से इसमें पुदीने के भी रेशे थे और थोड़ा सा अंगूर का भी यह देखिए रेशा निकल आया है तो यह देखिए कितना प्यारा हमारा जूस तेयार हो गया है तो हमें इसे सर्फ करती हूं तो मैं अंगूर के जूस को ग्लास में सर्फ करदे था हूं तो कूरा धेती हुँ तो मैं 2 ice cubes नाल रही हूं और अब इसके अंगूर का जूसर डाल दूँगी, यह देखिये कितना बढ़िया दिख रहा है, कितना प्याराकलर आया है, एकांगूर फिन्हीं कर देखते तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दिन्नेवाद